दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा, इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं यूपी चुनाव से रिलेटेड हर लेटेस्ट अपडेट आपके सामने लेकर आ रहा हूं। आपको ये बताने का काम कर रहा हूं कि आखिरकार किस तरीके से उत्तर प्रदेश में हमारे को साइंस मिल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ होने जा रहा है। तो अगर आप लोगों को ये सारी अपडेट्स चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन दबाइए और अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को यहीं लाइक जरूर करिएगा। अब इस वीडियो के शुरुआत में आपको दिखाना चाहता हूं आज मैं कि इस टाइम पर भारतीय जनता पार्टी कितनी ज्यादा डेस्पिरेट हो चुकी है और इस डेस्पिरेशन में आखिरकार किस तरीके की घटिया और नीच हरकतें भारतीय जनता पार्टी कर रही है। मैं आपको सबसे पहले दिखाना चाहता हूं एक ग्राफिक आप लोगों की स्क्रीन्स के ऊपर। डेस्पिरेशन इसलिए है क्योंकि ये लोग हार की तरफ बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। इनफैक्ट सुबह की वीडियो मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से यूपी पुलिस भी इनसे किनारा कर चुकी है, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के ऊपर एक्शन लेने का काम शुरू कर चुकी है और ये अपने आप में एक बड़ा साइन है कि सत्ता में यूपी में एक बड़ा बदलाव होने वाला है। उसके, उसको लेके डेस्पिरेशन, बड़ी डेस्पिरेशन आपकी स्क्रीन के ऊपर। BJP Gujarat का ऑफिशियल ट्विटर ये हैंडल है और एक ग्राफिक डाला गया। ये ग्राफिक्स से साफ पता चलता है कि इनकी जो मेंटालिटी है, इनकी जो मानसिकता है, वो कितनी ज्यादा घटिया, नीच और नफरत से लबालब पूरी तरीके से भरी हुई है। और ये जो ग्राफिक है ये सिर्फ ट्विटर पे नहीं डाला गया, ये ग्राफिक को इंस्टाग्राम पे भी डाला गया है, इसी ग्राफिक को फेसबुक पे भी डाला गया है, तमाम प्लेटफॉर्म्स पे सेम ग्राफिक डाल के अपनी नफरत को शोकेस करने का काम किया गया है। क्या है ग्राफिक ये आपको बताऊंगा, लेकिन इससे ज्यादा बड़ी बात क्यों ये ग्राफिक डाला गया ये कहानी आपको बताऊंगा। किस तरीके से इस ग्राफिक के माध्यम से अखिलेश यादव को टारगेट करने की कोशिश करी जा रही है, क्योंकि अब कुछ भी नहीं चल रहा। यूपी इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी का हर पैतरा फेल हो चुका है, तो बीजेपी जो है फुल फ्लेजेडली एक ही पैतरे पर जुट चुकी है, वो है आतंकवाद की पूरा का पूरा मैटर घुसेड़ना चुनाव के अंदर। और आतंकवाद के इल्जाम लगाए जा रहे हैं अखिलेश यादव के ऊपर, लेकिन अगर इन्हीं बातों पे, इनके लॉजिक्स को माना जाए तो ये लोग खुद ही एक गोबर के कुएं में अपने आप डूब जाएंगे। कैसे, ये भी आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले इस ग्राफिक को देखिए, नफरत भरे ग्राफिक को देखिए और जरा देखिए कि आखिरकार किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी, वो पार्टी जो देश में सरकार चला रही है, वो मुसलमानों के अगेंस्ट जहर उगलने का काम कर रही है। नरेंद्र मोदी, ड्रामा बंद कर दीजिए प्लीज आप। नरेंद्र मोदी दो दिन पहले कह रहे थे कि मुसलमान बहनों का आशीर्वाद मेरे साथ है। क्या आप इस तरीके के ग्राफिक दिखाकर मुस्लिम लोगों का या फिर मुस्लिम बहनों का, माताओं का आशीर्वाद ले सकते हैं? क्या आप आशीर्वाद नहीं चाहते, आप उनको डराना चाहते हैं? मैंने इस ग्राफिक का या इस पूरे ट्वीट का एक स्क्रीनशॉट लेके आपके सामने रखा है और इसमें इसका ट्रांसलेशन जो गुजराती भाषा में लिखा है उसका ट्रांसलेशन भी आपको नजर आ रहा होगा, जहां लिखा है सत्यमेव जयते, no apology to the perpetrator of terror, ये चीज लिखी गई है। नीचे ग्राफिक है और ग्राफिक में भी सत्यमेव जयते लिखा है और किस तरीके से मुसलमानों को टारगेट करने वाला ये ग्राफिक है। अब मैं आपको बताता हूं इसके पीछे की कहानी और आखिरकार किस तरीके से अखिलेश यादव के इर्द गिर्द ही उनको टारगेट करने के लिए ही ये ग्राफिक डाला गया। ये जो पूरी कोशिश है ये आज नहीं, ये कल से परसों से शुरू हो चुकी थी। सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि ये बातें इस टाइम पर क्यों हो रही हैं। इंडियन एक्सप्रेस के माध्यम से आपकी स्क्रीन के ऊपर अड़तीस लोगों को मौत की सजा सुनाई जाती है, ग्यारह लोगों को लाइफ टाइम जेल की सजा सुनाई जाती है। दो हज़ार आठ का एक मैटर था जहां पर अहमदाबाद में सीरियल ब्लास्ट सामने आए थे और उस मैटर पे जजमेंट निकल कर आता है कब? चुनाव के वोटिंग डे से ठीक एक दिन पहले। ये सब गुजरात की चीजें हैं, तो इत्तेफाक की तो बात हो नहीं सकती। डेफिनेटली मोदी है तो ये चीजें कहीं ना कहीं तो मुमकिन है ही गुजरात में। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं जहां पर ये न्यूज निकल कर आई उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के जो चंटू बंटू हैं वो कैसे निकल कर आए। चंटू बंटू कौन? Anurag Thakur. Anurag Thakur निकल करके गए और उन्होंने एलिगेशन लगाना शुरू करा। एक तस्वीर लेकर के घूमते हुए नजर आए। उस तस्वीर के माध्यम से आपके सामने ट्वीट है एनआई का, तस्वीर के माध्यम से उन्होंने कहा कि मोहम्मद सैफ जो कि एक शख्स है जिसको सजा मिली है इन सारे लोगों में, जिस जो गुनहगार पाया गया है, उसके पिता अखिलेश यादव से मिलने गए थे और एक फोटो, Anurag Thakur एक फोटो लेके घूमता है और ये कहता है कि आखिरकार अखिलेश यादव इस टेररिस्ट के पिता को घर पे बिरयानी क्यों खिलाने का काम कर रहे थे, ये सवाल खड़ा करने का काम करता है। अब इनकी बातों पे डेफिनेटली यकीन करा जा सकता था, इनकी बातों को सच माना जा सकता था, लेकिन आखिरकार सच कैसे माने जनता? अभी से लगभग एक हफ्ते पहले हमारे सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने एक फोटो पोस्ट करी थी अपने ट्विटर हैंडल से। वो फोटो इटावा की फोटो थी और दिखाया गया था कि बहुत बड़ी भीड़ है उनकी रैली में, लेकिन वो एक फोटोशॉप्ड फोटो थी। आपकी स्क्रीन पर फिर से लगा देता हूं। फैक्ट चेकर्स जो हैं उन्होंने फैक्ट चेक करने का काम किया था और योगी आदित्यनाथ ने एक फोटोशॉप फोटो ट्वीट करने का काम किया था। ये बात हमारे को पता चली थी। अब अगर हमारे को ये पता चलता है कि सूबे के मुख्यमंत्री यानी कि इतना बड़ा नेता फोटोशॉप फोटो ट्वीट करने का काम कर रहा है, तो ये Anurag Thakur की फोटो पे आखिरकार जनता कैसे विश्वास करे? सबसे बड़ी बात ये। अब दूसरी बात ये, अगर ये फोटो सच्ची भी है, मान लेते हैं एक बार कोई फोटो सच्ची है, तो इस लॉजिक से मैं कुछ फोटोज आपकी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं। अगर ये लोग इस लॉजिक को पेश कर रहे हैं तो इन लोगों ने अपने आप को गोबर के कुएं में खुद ही डुबोने का काम कर दिया। कैसे? कुछ फोटो जरा देख लीजिए, आप समझ जाएंगे सारी कहानी अपने आप। सबसे पहले देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर बाबा राम रहीम, संत अपने आप को कहता है बाबा राम रहीम, जेल के अंदर फरलो पे इस टाइम पर बाहर आया हुआ है। किसके साथ बैठा है ये?
हरियाणा के सीएम एमएल खट्टर के साथ बैठा है। अगर यही लॉजिक पेश किया जाए तो क्या हरियाणा के सीएम एमएल खट्टर जो हैं वो बाबा राम रहीम जिन केसेस में अक्यूज, जिन केसेस में इस टाइम पर कन्विक्टेड है, क्या वो उस केस में उस या फिर वो भी उसी टाइप के आदमी हो गए क्या, अगर इस पूरे लॉजिक के हिसाब से चला जाए? ये सिर्फ एक फोटो है। अब आपको एक और फोटो दिखाना चाहता हूं, ये थे एमएल खट्टर। अब आपको दिखाना चाहता हूं नरेंद्र मोदी की फोटो। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, नरेंद्र मोदी इस फोटो में आसाराम के साथ नजर आ रहे हैं। बापू वापू कोई नहीं है, ये आसाराम के साथ नजर आ रहे हैं। एक फोटो आपकी स्क्रीन के ऊपर, कौन है ये आसाराम? ये आपकी स्क्रीन पर आप जाकर जब इसको गूगल सर्च करेंगे तो आपको भी यही मिलेगा। In 2018 Asaram was found guilty of the rape of an under age girl and is currently serving life imprisonment in Jodhpur. अगर इस लॉजिक से चला जाए जो Anurag Thakur पेश कर रहा है, तो उस हिसाब से नरेंद्र मोदी क्या हुए? मैं कुछ नहीं बोल रहा यहां पे, मैं सिर्फ Anurag Thakur के लॉजिक से कुछ फोटोज आपको दिखाने का काम कर रहा हूं। इस तरीके की बातें ये लोग कर रहे हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि Anurag Thakur, एक आर्टिकल भी छपा इसके ऊपर, Anurag Thakur ने एक्चुअली कहा क्या है, किस तरीके की बात यहां पर हो रही है। एक आर्टिकल जहां पर बताया गया है कि Anurag Thakur ने यह कहा है कि जो अक्यूज, जो कन्विक्टेड है, उसके फादर अखिलेश यादव के घर गए थे बिरयानी खाने के लिए। अखिलेश यादव के घर उसके फादर गए, उसकी फोटो यहां पर Anurag Thakur बार बार दिखाने का काम कर रहे हैं। मैं आपको डायरेक्टली नरेंद्र मोदी की फोटो आसाराम के साथ दिखा रहा हूं, मैं आपको डायरेक्टली एमएल खट्टर की फोटो राम रहीम के साथ दिखा रहा हूं, और ना जाने कितनी फोटोज हैं, आपको अच्छे तरीके से याद होगा। नीरव मोदी के साथ नरेंद्र मोदी की फोटो, उसके बाद मेहुल चौकसी के साथ नरेंद्र मोदी की फोटो, याद है आपको दावोस। इस तरीके की ना जाने कितनी फोटोज है। और आप जरा इन फोटोज को छोड़ दीजिए, सबसे बड़ी चीज आपके सामने मैं रखना चाहता हूं, सबसे बड़ी चीज ये है कि जिन लोगों ने, आपके सामने स्क्रीनशॉट है कि यहां पे साध्वी प्रज्ञा ठाकुर जिसका नाम है, Screenshot, who is Sadhvi Pragya Singh, Sadhvi Pragya Singh Thakur, 2008 Malegaon blast accused set to contest Lok Sabha poll from Bhopal. और आज की डेट में साध्वी प्रज्ञा ठाकुर, साध्वी तो वैसे है ही नहीं, प्रज्ञा ठाकुर को संसद के अंदर जिस पार्टी ने बिठा करके रखा हुआ है, वो अपोजिशन से ये सवाल पूछ रहा है कि आखिरकार आप एक कन्विक्टेड के फादर के साथ क्या कर रहे थे? एक फोटो में आप एक कन्विक्टेड के फादर को बिरयानी खिलाने का काम क्यों कर रहे हैं, या फिर उसको अपने घर पे बुलाने का काम क्यों कर रहे हैं? जिस पार्टी से बार बार ये सवाल होना चाहिए कि आप एक टेरर अक्यूज्ड को पार्लियामेंट कैसे पहुंचा देते हो, वो पार्टी औरों से सवाल पूछ रही है। ये अपने आप में कितनी ज्यादा बेवकूफी भरी बात है, अपने आप में आप समझ सकते हैं इसको यहां पर। इसके अलावा ये मैटर यहां खत्म नहीं होता। इस टाइम पर अखिलेश यादव को कैसे सारे लोग मिलकर के टारगेट कर रहे हैं, और मैं क्यों इस बात को उठा रहा हूं, अखिलेश यादव भी वैसे यही बात बोल रहे हैं कि फोटोज कई लोगों की कई लोगों के साथ हैं, लेकिन मैं इस बात को खुलकर बोल रहा हूं, नरेंद्र मोदी की फोटोज ऐसे ऐसे लोगों के साथ है जो देश में पैसा लेकर के भाग गए, ऐसे लोगों के साथ है जो कि आसाराम जैसे लोग हैं। तो आखिरकार इस लॉजिक से क्या बात मानी जाए नरेंद्र मोदी के बारे में? अब मैं आपको दिखाता हूं इसके ऊपर प्रचार कैसे चल रहा है। जितना भी थर्ड फेज तक नरेंद्र मोदी की आदत है, पिछली बार भी जब यूपी का चुनाव हुआ था थर्ड फेज तक नरेंद्र मोदी ने आपको पता है क्या कहा था? थर्ड और फोर्थ फेज के आसपास की बात है जब नरेंद्र मोदी ने कब्रिस्तान वाला, शमशान वाला एक स्टेटमेंट दिया था, याद होगा आपको अच्छे तरीके से। और वहीं पर थर्ड फेज में नरेंद्र मोदी फिर से एक नए प्लान के साथ आए हैं। नरेंद्र मोदी का प्लान किस लिए है कि पहले चंटू बंटू Anurag Thakur इस बात को बोलता है, फिर आज नरेंद्र मोदी जिन्होंने किनारा कर लिया था, योगी आदित्यनाथ को साइडलाइन कर दिया था, प्रेशर पड़ने के बाद आज वो उन्नाव में रैली कर रहे हैं। उसके अलावा उन्होंने हरदोई में भी एक रैली करी, उन्होंने भी इस बात को उठाने का काम किया। आपकी स्क्रीन पर देखिए और इस बेवकूफी भरे लॉजिक को देखिएगा जरा एक बार, इस पे इनकी ट्रोलिंग भी भतेरी हो रही है। जरा इनके इस स्टेटमेंट को देखिए, गुजरात बम धमाके में आतंकियों ने सपा का के चुनाव चिन्ह साइकिल पर बम रखे थे, मैं हैरान हूं आतंकियों ने साइकिल को क्यों पसंद किया है। यानी कि अगर किसी अक्यूज ने या फिर किसी कन्विक्टेड ने साइकिल को इस्तेमाल किया तो उसका साइकिल से रिलेशन जोड़ दिया यहां पर नरेंद्र मोदी जी ने। मोदी जी के लॉजिक को ध्वस्त करना मैं चाहता हूं यहां पर। नरेंद्र मोदी जी अगर आपके लॉजिक के हिसाब से चला जाए तो आपकी एक फोटो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, जरा आपकी स्क्रीन पर देखिए, नरेंद्र मोदी साइकिल चला रहे हैं, बहुत पुरानी फोटो नहीं है। अगर नरेंद्र मोदी के लॉजिक्स के हिसाब से चला जाए तो क्या नरेंद्र मोदी यहां पर साइकिल का प्रचार कर रहे हैं क्या? उसके अलावा एक और फोटो आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर, बाबा रामदेव और उनके साथ का जो उनका पिचलग्गू है, दोनों के दोनों साइकिल चलाने का काम कर रहे हैं। क्या ये दोनों समाजवादी पार्टी का अखिलेश यादव का प्रचार कर रहे हैं क्या? इसके अलावा इनके मनसुख मांडविया जो कि हमारे देश के मिनिस्टर हैं बहुत बड़े, वो भी साइकिल चलाने का काम कर रहे हैं। और ना जाने कितनी फोटोज मैं आपको दिखा दूंगा जहां पर बीजेपी के अलग-अलग लोग साइकिल चलाने का काम कर रहे हैं। तो क्या इनके लॉजिक से अगर चले मोदी जी के, तो क्या वो सब लोग साइकिल का प्रचार करने का काम कर रहे हैं क्या? कहां चला जाता है इन लोगों का लॉजिक, और क्यों ये एक केजी से भी छोटे जैसे बच्चों जैसी बातें करने लग जाते हैं? ये किस तरीके की राजनीति आखिरकार करने का काम कर रहे हैं, और कहां गया इस टाइम पर डेवलपमेंट, कहां गया इस टाइम पर हमारे उत्तर प्रदेश के विकास के बारे में बातें? मैं अखिलेश यादव के ट्वीट्स देखता हूं, मैं योगी आदित्यनाथ के देखता हूं, समाजवादी पार्टी के भी देखता हूं, बीजेपी के भी देखता हूं। समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव के ट्विटर हैंडल पे आप जाके देखो, कभी 300 यूनिट बिजली दी जाएगी, 22 लाख युवाओं को रोजगार दिया जाएगा, लोगों को पेंशन दी जाएंगी, पेंशन के मामले की बात होती है, आर्मी के भर्तियों की बात होती है, अलग-अलग जगहों की भर्तियों की बात होती है। और बीजेपी किस बारे में बात करती है? गर्मी निकाल देंगे। बीजेपी किस बारे में बात करती है कि अखिलेश यादव के आतंकवादियों के साथ किस तरीके के तार जुड़े हुए हैं, लिंक्स जुड़े हुए हैं। यही इन लोगों का इस टाइम पर पूरा का पूरा पॉलिटिकल कैंपेन है। और आपको दिखाना चाहता हूं साथ में, किस तरीके से नरेंद्र मोदी का पूरा प्रचार तंत्र, और ये प्रचार तंत्र जब एक तरीके की हरकतें करते हैं ना ये लोग, उससे समझ में आ जाता है कि ये लोग एक पूरी प्लान्ड स्ट्रैटेजी के साथ बाहर निकले हैं। और क्योंकि कुछ भी और काम नहीं कर रहा इस टाइम यूपी में, इसलिए इस तरीके की चंटू बंटू और छिछोरी हरकतें यहां पर करी जा रही हैं। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर चमन चोपड़े का ये ट्वीट, जिस ट्वीट में चमन चोपड़ा नरेंद्र मोदी के स्टेटमेंट को कि आतंकियों ने अहमदाबाद ब्लास्ट के लिए साइकिल का इस्तेमाल क्यों किया, 2013 में आतंकियों के मुकदमे एसपी सरकार ने वापस लिए, इन सब चीज का प्रचार copy paste copy paste copy के पेस्ट, एक टूल किट चलाने का काम किया जाता है। जब ये चीजें सामने आती हैं तो साफ पता चल जाता है कि ये भारतीय जनता पार्टी का कुछ भी नहीं है, बौखलाहट के मारे एक नया प्लान है। अखिलेश यादव ने भी इसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया। अखिलेश यादव ने भी ये बात बोली है कि अगर फोटोज की बात करी जाए तो पता नहीं कितने लोगों की कहां कहां किसके साथ फोटोज है, लेकिन फोटोज की भी बात कैसे मानी जाए जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, सूबे के मुख्यमंत्री, जब फोटोशॉप फोटोज ट्वीट कर रहे हैं तो Anurag Thakur क्या है, कौन से खेत की मूली है योगी आदित्यनाथ के सामने, बहुत छोटा नेता है उनके सामने, और वो अगर एक फोटो लेकर आता है तो क्या उसकी ऑथेंटिसिटी है? और आज आखिरकार ये सब बातें क्यों याद आ रही हैं? अगर एक टेरर अक्यूज्ड के फादर के साथ अखिलेश यादव की फोटो थी, बिरयानी खा रहा था अखिलेश यादव, तो क्यों उस टाइम से इस बात को नहीं बोला गया, आज के लिए सेव करके क्यों रखा गया है? ऐसे टाइमिंग पे बहुत सवाल उठते हैं। अगर आप कहते हो कि अखिलेश यादव के टेररिस्ट के साथ लिंक्स हैं और अखिलेश यादव भी टेररिस्ट है एक, तो आप हमारे देश की सिक्योरिटी के साथ खिलवाड़ कर रहे थे। अगर आप ये बात आज जाके बता रहे हो, इतने दिन से दबा कर बैठे थे, आपसे बड़ा टेररिस्ट कोई हो ही नहीं सकता। अब वापस आना चाहता हूं उस तस्वीर के ऊपर। अब शायद आपको समझ आएगा कि आखिरकार इस तस्वीर से क्या चीज प्रूव करने की कोशिश करी जा रही है और किस पॉलिटिकल एंगल को साधने की यहां पर कोशिश करी जा रही है। क्यों BJP Gujarat ने इस फोटो को ट्वीट करने का काम किया? क्योंकि यूपी में इलेक्शन चल रहे हैं और डेफिनेटली अगर बीजेपी अपने ऑफिशियल मेन हैंडल से इसको ट्वीट करती तो चुनाव आयोग, वैसे चुनाव आयोग खुद ही यहां पर एक कठपुतली बना बैठा है, लेकिन फिर भी कहने को लोग ये कहते हैं कि चुनाव आयोग इसके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा, इसलिए BJP Gujarat के ऑफिशियल हैंडल से इस फोटो को ट्वीट करने का काम किया गया और अखिलेश यादव को इस फोटो के माध्यम से टारगेट करने का काम किया गया। साथ ही हमारे देश के जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनको भी टारगेट करने का काम किया गया। और फिर इसकी थोड़ी देर बाद नरेंद्र मोदी, अमित शाह और हमारे सूबे के जो मुख्यमंत्री हैं, बाबा मुख्यमंत्री, वो निकल के ये बात कहने लग जाएंगे कि मुसलमानों का आशीर्वाद हमारे साथ है, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की बातें करी जाएंगी, जो सबसे बड़ा झूठ होंगी। दोस्तों इन्हीं चीजों को आपके सामने रखना चाहता था, इन्होंने लॉजिक्स पेश करे और इन्हीं के लॉजिक्स को मैंने आपके सामने रखा और साफ ये दिखा दिया कि कैसे ये अपने लॉजिक्स के चक्कर में ही गोबर के कुएं में जाकर के गिर चुके हैं, अपने ट्रैप में पूरी तरीके से फंस चुके हैं। अब मैं सिर्फ इतना सा आपसे चाहता हूं कि आप इस वीडियो को दबा के आगे लोगों से शेयर करें, लोगों तक पहुंचाने का काम करें, जिससे लोगों को समझ आए कि आखिरकार इस टाइम पर यूपी में भारतीय जनता पार्टी की जमीन किस तरीके से हिल चुकी है और कैसे झंडू बाम टैक्टिक्स यहां पर अपनाए जा रहे हैं। अभी के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो नीचे दिए लाइक के बटन को, सब्सक्राइब के बटन को, बेल आइकन को जरूर दबाइए। साथ ही अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा हो तो नीचे चैनल के ज्वाइन के बटन को भी दबाइए, मेरे चैनल को ज्वाइन करिए, मेरे हाथों को और मजबूत करिए। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में, जहां पर मैं फिर से आपको बताऊंगा उत्तर प्रदेश चुनाव की कोई अपडेट, जहां पर भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है।